नमस्कार दोस्तों, आशा है आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही होगी। 69th BPSC Prelims को अभी करीब 30 दिन बचे हैं और इन 30 दिनों में आपकी स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए, इन 30 दिनों में जो रिसेंट हैपनिंग्स हुई हैं, चाहे टीआरई का एग्ज़ाम हो या फिर 5 Option और 4 Option को लेकर जो डिस्कशन है, उससे आपको क्या फ़र्क पड़ता है, उसको आपको 69th BPSC में कैसे इंप्लीमेंट करना है कि आपके मार्क्स उसमें बढ़े, बढ़ाए जा सकें। हम ये भी देखेंगे कि आपकी रिवीजन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए लास्ट के 30 दिनों में। उसके बाद आप हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं अपने लास्ट मोमेंट रिवीजन में, उसकी भी हम बात करेंगे। तो दोस्तों अभी देखिए कि कुछ दिन से, लास्ट के 2-3 महीने से टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम का काफ़ी माहौल चल रहा था। हर तरफ टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम के पेपर्स, क्लासेज, टेस्ट सीरीज वगैरह वगैरह मार्केट में आ रहे थे। सबका फोकस यही था कि अगर टीचर का एग्जाम है, क्लास 1 टू 5 को पढ़ाने वाले टीचर का एग्जाम है, तो क्वेश्चन भी class 1 to 5 level, class 8th level, 9th level तक मैक्सिमम जाएगा। लेकिन क्वेश्चन का जो लेवल था that was absolutely marvellous. वो क्वेश्चन जो था बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था और पैटर्न जो है बीपीएससी ने अपना स्टैंडर्ड जो है वो अपना मेंटेन रखा है, उसके अकॉर्डिंग अपने पैटर्न को डिवाइस किया है। तो आपको इस टीआरई के एग्जाम में जो क्वेश्चंस आए उससे क्या रिफ्लेक्ट होता है, आपको उससे क्या सीखने की जरूरत है, यह समझना होगा। ये तो आपको देख के समझ में आ रहा होगा कि जैसा क्वेश्चन आता था सिक्सटी सेवंथ री एग्जाम तक, वैसा क्वेश्चन अब आना मुश्किल है, क्योंकि there is a huge transformation in BPSC. ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो रिगार्डिंग क्वेश्चन जो सेटिंग टीम है उसको लेके हो, या जो उस टीम का जो प्रायोरिटी है क्वेश्चन सेटिंग में, वो क्या ढूंढना चाह रहे हैं कैंडिडेट में, और उसके हिसाब से एक प्रॉपर विजन के साथ आगे बढ़ रहे हैं वो लोग, और क्वेश्चन जो सेट कर रहे हैं that is totally not in factual, और उसको क्या है कंसेप्ट और फैक्चुअल का बहुत अच्छा मिश्रण बना रहे हैं, और जो स्टैटिक बुक्स हैं आपको धीरे-धीरे क्या है वो अब्सोलीट करा रहे हैं। आप ऑब्जर्व करेंगे, हम आपको आगे बताएंगे किस तरह से। तो जिस तरह से सिक्सटी एट्थ बीपीएससी का पेपर था, उसी तरह से थोड़ा बहुत आप देखेंगे कि टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम का भी पेपर था, और हम इससे ये भी अंदाजा लगा सकते हैं कि जो हमारा सिक्सटी नाइन्थ BPSC Prelims का पेपर होगा समवॉट सिमिलर लाइन पे होगा, थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा, लेकिन दिस इज वेरी श्योर कि सिमिलर लाइन पे होगा। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो एग्जामिनर का माइंडसेट है, एग्जामिनर का माइंडसेट ये है कि आपको फैक्चुअल नहीं रटवाना है, आपको अब कंसेप्चुअली चीज़ों को समझाना है। आपको जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे वो आपके नॉलेज के बेसिस पे करने होंगे, ना कि रट्टाफिकेशन के बेसिस पे। तो ये जो चेंज ट्रांसफॉर्मेशन जो देखने के आया है, क्या होता है क्वेश्चन अगर कोई एक टीम गठित होती है तो सिर्फ एक दो एग्जाम के लिए गठित नहीं होती है, उसको क्या है, आगे के एक साल डेढ़ साल में जितने भी एग्जाम कंडक्ट होंगे थ्रू ए कमीशन, वही कमेटी उसको देखती है। तो चूंकि आप देखेंगे कि यही कमेटी दो तीन एग्जाम जो लास्ट कंडक्ट करा रही है उसमें जो इसका पैटर्न रहा है पूछने का वो कंसेप्चुअल इन नेचर हो गया है। तो हम ये भी एक्सपेक्ट करेंगे कि सिक्सटी नाइन्थ में जो क्वेश्चन है वो भी कहीं ना कहीं सिमिलर पैटर्न पे रहेगा। तो हमको क्या ज़रूरी है? हमको ज़रूरी है अभी सचेत होने की, हमको ज़रूरी है अभी समझने की कि वो क्या चाहते हैं, किस सब्जेक्ट में क्या चाहते हैं, वो जो सब्जेक्ट वाइज किस तरह से उनका फोकस शिफ्ट हुआ है। आप देखिए हिस्ट्री का जो क्वेश्चन रहता था कहीं ना कहीं काफ़ी रिपीटेटिव रहता था, एकदम से रिपीटेटिव रहता था, और आप मान के चलिए 40 से 50% क्वेश्चन तो डायरेक्ट आते थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। अब देखिए क्या किया है इन्होंने, क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं थीम वाइज, लेकिन क्वेश्चन के जो अंदर का माल है वो चेंज कर दे रहे हैं, उसके कंसेप्ट को डिविएट कर दे रहे हैं, उसके कंसेप्ट को घुमा दे रहे हैं। आप फॉर फॉर एग्जांपल समझिए कि आप उन्होंने वही आयरन से पूछ रहे हैं कि आयरन टूल्स कब मिलते हैं। आयरन टूल्स आप देखिए सिक्सटी एट्थ बीपीएससी में उन्होंने पूछा था कि आयरन टूल्स कब मिलते हैं, दस हज़ार बीसी, बारह हज़ार बीसी, छः हज़ार बीसी। अगर थोड़ा पढ़ा लिखा भी एस्पिरेंट रहेगा, जिसको थोड़ा सा टाइम का अंदाजा रहेगा, अगर उसने ancient history, palaeolithic, mesolithic, neolithic era पढ़ा है, तो उसको पता होगा कि हड़प्पन कल्चर जो है वो स्टार्टिंग ही है बारह सौ बीसी के अराउंड से, ठीक है, अराउंड बारह सौ बीसी। अब ऐसा नहीं है कि बारह सौ मतलब बारह सौ, अराउंड बारह सौ बीसी। तो अब बारह सौ बीसी में हड़प्पा स्टार्ट है, तो अगला जो आयरन आएगा वो तो इसके बाद ही आएगा, यानी कि कहीं ना कहीं वो छह सौ सात सौ बीसी में आएगा। तो इसका आंसर जो है छह सौ सात सौ बीसी होना चाहिए था। तो तीनों ऑप्शन जो था उसमें पांच हजार से ऊपर का दिया हुआ था बीसी में, तो एब्सोल्युटली तीनों में से कुछ नहीं होता, आप नन ऑफ this मार देते। तो ये क्वेश्चन को इस तरह से ही पूछा जा सकता था कि iron tools have been found in later Vedic era, Mauryan era, Gupta era, Harappa era. तो आदमी इजीली उसको लेटर वैदिक एरा मार देता, लेकिन इन्होंने टाइम ड्यूरेशन दे दिया, एक टाइम स्टैम्प दे दिया। अब आदमी को एक स्टेप आगे जाके सोचना पड़ेगा कि अच्छा लेटर वैदिक एरा था तो लेटर वैदिक एरा कौन से टाइम ड्यूरेशन में आया होगा। अगर उसको यह भी अंदाजा नहीं है तो एटलीस्ट अगर हड़प्पा की टाइमलाइन उसने एक बार देखी होगी तो ये क्वेश्चन आसानी से अटेम्प्ट कर सकता था ये। उसी तरह से बाकी सारे क्वेश्चंस भी आप देखेंगे ना तो डायरेक्टली जो पूछे जाते थे उसको एकदम खत्म कर दिया गया है। अब जो पूछा जा रहा है हिस्ट्री में स्पेशली, आप हिस्ट्री को अगर ऑब्जर्व करेंगे तो हिस्ट्री में करीब 25 से 30% क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं जो कि इजी इन नेचर हैं, इजी इन नेचर हैं, जिनको आप वन लाइनर या फैक्ट की जो किताब है आपके पास उससे आप इसको टैकल कर सकते हैं। दिस इज फॉर श्योर. 25 से 30% हिस्ट्री के सवाल। बाकी जो 30% सवाल हैं, बाकी जो आगे के 30% सवाल हैं वो कंप्लीटली अप्लाइड इन नेचर हैं, वो अप्लाइड इन नेचर हैं। अगर इन किताबों को पढ़ने के बाद अगर आप उस चीज़ों को आपने एब्जॉर्ब नहीं किया, ग्रास्प नहीं किया और उसके बारे में सोचा नहीं, तो इसको अटेम्प्ट करने में दिक्कत होगी।
तो अब ये जो अप्लाइड क्वेश्चन है ये कहां से आ रहे हैं? ये अप्लाइड क्वेश्चन उसी स्टैटिक एरिया से आ रहे हैं, लेकिन उनके जो लैंग्वेज है, उनको जो पूछने का तरीका है, उसको मॉडिफाई कर दिया गया है। करंट अफेयर में जो वन लाइनर आता था, वन लाइनर नहीं पूछ के वो क्या कर रहे हैं, एक स्टेप वन लाइनर आता था उसके अंदर का फैक्ट आप पूछ रहे हैं। तो जब तक आप इस वन लाइनर के अकॉर्डिंग जो पैराग्राफ में चीजें हैं उसके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है, पेरिफेरल व्यू अगर आपने उसका नहीं लिया है तो this will be very difficult for you to attempt that question. तो सिमिलरली अब देखिए 30% क्वेश्चन जो हिस्ट्री का है वो अप्लाइड वाले कर दिए गए हैं। अब बाकी का जो बचा 30 से 40% का एरिया आप देखेंगे जो कि एकदम से मॉडरेट या टफ लेवल का बना दिया गया है। तो अब बोलेंगे ये मॉडरेट और टफ लेवल का क्वेश्चन कहां से बनाते हैं? हिस्ट्री में तो पूरा खुला मैदान है ना, वो कहीं से क्वेश्चन उठा लेंगे। तो लेकिन उन्होंने ये दायरा फिक्स किया है, आप ध्यान दीजिएगा क्वेश्चंस में। उन्होंने क्या किया है कि जो अपने थीम्स हैं, जो मेजर थीम्स हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टॉपिक उन्होंने वही रखा है, लेकिन उससे प्लस एक या प्लस दो लेवल ऊपर तक करके ले गए हैं। जैसे चंपारण सत्याग्रह में हमेशा आप देखिए राजकुमार शुक्ला के इर्द गिर्द घूमता था क्वेश्चन। अब क्वेश्चन क्या पूछता है कि चंपारण एग्रेरियन एक्ट जो है वो कब पास किया गया। अगली बार यह भी पूछ सकता है चंपारण एग्रेरियन एक्ट जो है उसका रेजोल्यूशन कब लाया, किसने लाया, कब पास किया, उस पर किसका क्या, क्या कमेंट था। क्योंकि क्या है उसका जो लॉट है उनके पास क्वेश्चन पूछने का वो फिनिश हो गया है और ये लॉट रेडिली अवेलेबल हो गया है एज अ कंटेंट स्टूडेंट को। तो आइदर ये जो स्टैटिक सब्जेक्ट वाला लॉट है वो अपने आप को मॉडिफाई करें, या फिर जो स्टूडेंट उनको पढ़ने वाले हैं वो गूगल करके अपने आप को अपडेट करें, तब ये 30 से 40% क्वेश्चन जो है आप इजीली टैकल कर सकते हैं। तो अब आपका फोकस क्या होना चाहिए, आपको किस पे वरी करना चाहिए, उस पे हम बाद में बात करेंगे, उस पे हम अगले स्टेज में बात करेंगे। तो अभी देखिए 30 से 40% जो है टफ या मीडियम सवाल आ रहा है, तो मिला जुला के आपको ये वाला जो एरिया है, मतलब 55 से 60 वाला एरिया अगर आप अच्छे से कर लेते हैं, इसमें अगर 95% आपका आउटपुट रहता है, तो बाकी बचे 40% में से अगर आप 10 से 20% भी कर लेते हैं, 10 से 20% भी कर लेते हैं, तो आपका स्ट्राइक रेट जो है, ओवरऑल स्ट्राइक रेट जो है कितना, 60 से 70% या 75% तक पहुंच जाएगा। कहने का मतलब अगर 100 क्वेश्चन हिस्ट्री का है तो उसमें 75 क्वेश्चन हिस्ट्री का आप सही कर सकते हैं। कहने का मतलब अगर 30 क्वेश्चन इतिहास का पूछता है तो इस 30 क्वेश्चन में आप 22 से 24 क्वेश्चन इजीली सही कर सकते हैं, अपना जो स्टैटिक वाला पोर्शन है उसको सही करके। उसके बाद बाकी के जो 6-7 क्वेश्चन बचते हैं उसमें आप अपना एप्लीकेशन ऑफ माइंड लगा सकते हैं, या अगर आप में एमसीक्यू सॉल्विंग की प्रवृत्ति ज़्यादा है तो क्या होता है, कुछ लोगों को है ना ऑप्शन देख के पता लग जाता है कि ये आंसर है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस वो सॉल्व करते हैं। तो वो वाला टेंडेंसी अगर आपका है तो उससे आप छह सात क्वेश्चन निकाल लीजिए, या फिर आप उसमें लॉजिकल गेसिंग कर सकते हैं। लॉजिकल गेसिंग, लॉजिकल गेसिंग का यह मतलब नहीं कि अंधा तुक्का आप मारें, आपको logical guessing means logical guessing करना है कि जो ऑप्शंस हैं उसको कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ से अगर रिलेट करके आप आंसर तक पहुंच पा रहे हैं, अगर आप एक या दो ऑप्शन भी एलिमिनेट कर पा रहे हैं तो क्या है, आप उसको ईजिली अटेम्प्ट कर सकते हैं और आपको अटेम्प्ट करना भी चाहिए। तो हमने देखा कि हिस्ट्री के जो चालीस प्रतिशत, तीस से चालीस प्रतिशत वाला एरिया है वो कठिन होता जा रहा है, और उसको अगर आप अपने नोट्स को अपडेट नहीं करेंगे, अगर अपने नोट्स पे आप काम नहीं करेंगे, अगर स्टैटिक चीज़ों को बार-बार आप पढ़ के जाते रहेंगे और चाहेंगे कि हम क्वालिफाई कर जाएं, तो ये चीज़ होने वाला नहीं है। ऊपर से इनका और भी क्या रहता है कि इन ऑप्शन में छेड़छाड़ करते हैं लोग, कुछ ऐसा ऑप्शन बनाते हैं, कुछ ऐसा ट्विस्ट करके चीज़ बनाते हैं कि आधी जनता उसी में फंस के रह जाती है कि मोर देन वन अबव जो पूछ रहा है वो क्वेश्चन वाला है या ऑप्शन वाला है। ठीक है, तो इस सब में कंफ्यूजन क्रिएट होकर क्या होता है, लास्ट टाइम जो कट ऑफ है इक्यानवे चला गया एक सौ तेरह से, और अगर पैटर्न मेंटेन रहा तो आई कैन अश्योर यू कि ये जो कट ऑफ है इसी के अराउंड होवर होगा, ज़्यादा इसमें चेंजेस आने वाले नहीं है। तो अब आपको करना क्या है, आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, तो आपको स्ट्रैटेजी बता दें उससे पहले हम देखते हैं दूसरे सब्जेक्ट में, जैसे साइंस। साइंस में पहले क्या पूछता था, वन लाइनर भर के रहता था। जो रेलवे एसएससी में क्वेश्चन आते थे, अब देखेंगे लोग उनको रट के जाते थे और अच्छा परफॉर्म करके आते थे और सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन सही करके आते थे तीस में। पिछले बार यह हालत हो गई कि तीस बत्तीस क्वेश्चन जो पूछे गए थे, अराउंड में बता रहा हूं, तीस बत्तीस जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसमें बीस से बाईस लाना लोगों के लिए मुश्किल हो रहा था। रीजन ये था कि जो क्वेश्चन अब साइंस के आ रहे हैं that is directly coming from NCERT. NCERT से डायरेक्ट उठा के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अगर आप हमारा Revision series देखेंगे, अभी हमारा केमिस्ट्री का Revision series जस्ट खत्म हुआ है, अगर आप Revision series को देखेंगे और टीआरई में जो केमिस्ट्री के क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप उससे Revision series में आंसर ढूंढने की कोशिश करिए। मैं रिकॉर्डेड वीडियो में कह रहा हूं कि 90 टू 95% क्वेश्चंस जो हमारे Revision series है, क्योंकि हमारा Revision series जो है एनसीईआरटी पे बेस्ड है, तो कहने का मतलब साइंस को उन्होंने कंप्लीटली अब एनसीईआरटी पे शिफ्ट कर दिया है। रीजन ये है कि साइंस को आप ज्यादा टफ नहीं बना सकते, कॉम्प्लेक्स नहीं बना सकते, क्योंकि आपको दसवीं के लेवल तक का प्रश्न पूछना है। अगर आपको दसवीं के लेवल तक का प्रश्न पूछना है और वन लाइनर भी नहीं पूछना है, तो लास्ट रेस्क्यू जो होता है वो एनसीईआरटी ही आता है, क्योंकि एनसीईआरटी के फैक्ट को आप आराम से अपने एक्सप्लेनेशन में डाल सकते हैं और उसके जो रॉन्ग होने की टेंडेंसी है वो एकदम रिड्यूस हो जाती है, कम हो जाती है। तो साइंस की जो क्वेश्चंस हैं वो डायरेक्ट एनसीईआरटी से उठाए जा रहे हैं। एनसीईआरटी में जो भी बॉक्सेज हैं, एनसीईआरटी में जो भी एक्टिविटीज़ हैं, एनसीईआरटी में जो भी एक्सेप्शनल एग्जाम्पल्स हैं या फिर जो बाद में एक्सरसाइजेज हैं, वहीं से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप उठा के देख लीजिए।
अब अगर बात करें हम ज्योग्राफी की, तो ज्योग्राफी में आप ऑब्जर्व करिएगा एक चीज कि पहले ज्योग्राफी क्या था, वर्ल्ड ज्योग्राफी पे बहुत फोकस्ड था। वर्ल्ड ज्योग्राफी मतलब Asia, Europe, Africa, North America, this that, mountain, plateau. अब जो फोकस है वो आप देखेंगे जा रहा है फिजिकल ज्योग्राफी की तरफ। फिजिकल ज्योग्राफी की तरफ आप देखेंगे जो फोकस जा रहा है वो कंसेप्चुअल इन नेचर हो रहा है। और इन दोनों को टैकल करने के लिए जो एनसीईआरटी है अपना ज्योग्राफी का इलेवन ट्वेल्थ का, that are more than sufficient. वो मोर देन सफिशिएंट है, उससे ज्यादा कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है इसमें। लेकिन आपको वो भी पढ़ना होगा तो फुल कंसेप्चुअल स्टडी के साथ पढ़ना होगा, क्योंकि अब फैक्चुअल वाला सवाल नहीं रहा। फैक्चुअल वाले सवाल आएंगे भी तो मैंने क्या बोला, 20 से 30% सवाल आएंगे, उसके बाद जो सवाल आएंगे वो अप्लाइड नेचर के रहेंगे, उसके बाद टफ नेचर के रहेंगे। तो ज्योग्राफी में क्या होता है, अगर आप टफ बनाएंगे तो फिर वो ऑप्शनल की तरफ धकेल देगा और ऑप्शनल वालों को फायदा हो जाएगा। सिमिलरली हिस्ट्री में है, अगर ज्यादा टफ बनाएंगे तो ऑप्शनल वालों को फायदा हो जाएगा क्योंकि वो ज्यादा डीप में पढ़ते हैं। तो उसको बचाने के लिए लोग क्या करते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ही एक लेवल ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर कोई सीरियस स्टूडेंट है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर पढ़ेगा, उसके एक्सप्लेनेशंस को जरूर गूगल करके पढ़ेगा। अगर वो चंपारण सत्याग्रह पढ़ रहा है, अगर क्वेश्चन बतख मियां का आया कि किसने गांधी जी की जान बचाई, तो गांधी जी पे कितने अटैक हुए, कहां कहां अटैक हुए, जरूर पढ़ेगा वो, कहां कहां उनको मारने की कोशिश की गई। अगर वो पढ़ेगा तो इस बार का क्वेश्चन जो पूछा गया था वो उसका भी जवाब आप दे सकते हैं। जो एडविन वाला सवाल था वो हमारे तर्कश में दिया हुआ है, उसका एक्सप्लेनेशन हमें लिख दिया था क्योंकि हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज किया है। और यही तरीका है इस तरह की परीक्षा को तैयारी करने का, क्योंकि किसी भी सब्जेक्ट में अगर वो ज़्यादा अंदर जाते हैं तो उस सब्जेक्ट के स्पेशलाइज्ड स्टूडेंट को ज़्यादा फायदा हो जाता है। लेकिन अगर वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर स्टिक करते हैं तो क्या होता है, एक ओवरऑल सारे सेगमेंट ऑफ स्टूडेंट्स को फायदा होता है कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बार बार पढ़ रहे हैं, उसको एनालाइज कर रहे हैं, उस पर स्टडी कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, तो उनको फायदा होता है। तो जो ज्योग्राफी में है वो फिजिकल पे फोकस करेंगे और ये नया पैटर्न है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो पूछे गए हैं तो इसको टैकल करने का अच्छा तरीका एनसीईआरटी पढ़िए, और सीडीएस में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं ज्योग्राफी में फिजिकल से रिलेटेड उसको आप रेफर कर सकते हैं, क्योंकि उसमें अच्छे खासे क्वेश्चंस जो हैं आप डायरेक्ट वहां से उठा के एनडीए और सीडीएस वाले पूछे जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं बिहार स्पेशल की। देखिए बिहार स्पेशल में ऐसा है कि हमारे वीडियोस जो हैं यहां से 80 टू 90% क्वेश्चन आने ही आने हैं, क्योंकि हमारा जो लेवल है, जो मार्केट में मटेरियल स्टैटिक मटेरियल है वो ये लेवल है और हमारा लेवल ऑलरेडी यहाँ पे है। अगर हम आपने हमारे सारे बिहार स्पेशल के वीडियोस को इंक्लूडिंग जो एमसीक्यूज कराए गए हैं, इंक्लूडिंग जो मैराथन सेशन में आ, सारे क्वेश्चंस लगभग तीस तीस क्वेश्चंस के तीन चार टेस्ट कराए गए हैं, उन सबको आपने अगर क्लियरली सुना होगा और अच्छे से नोट्स बनाए होंगे उसको और बार बार रिवाइज करिएगा उसको, तो काफ़ी होलिस्टिक मैनर में पढ़ा दिया गया है। जितने भी रिसर्च पेपर्स अवेलेबल रहते हैं बिहार स्पेशल से रिलेटेड, जितनी भी जीवनियां हैं लोगों की, उनसे उठा उठा के वो ये लेक्चर्स बनाए गए हैं। तो दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. ये फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब में अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। अगर आप रेजोनेंस में हैं तो आपको ऑलरेडी मैक्सिमम आपको दिखा दिया गया है। और अभी जो Revision series में आएंगे वीडियोस उनको आप जरूर देखिएगा, because that will be as a value addition. अगर आपको लगता है बहुत समय जा रहा है उसमें तो 1.5 करके देख लो, लेकिन यार जरूर देखना Revision series. मैं अभी भी कह रहा हूं कि एटलीस्ट 50 टू 60% क्वेश्चन जो हैं सारे सब्जेक्ट्स के वहीं से आएंगे। बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो आप देख लीजिए कहां से आएंगे, लेकिन 50 टू 60% 100% आएंगे, उसके बाद वाला बढ़ेगा ही बढ़ेगा, कम नहीं होगा उससे। तो बिहार स्पेशल में हमारे वीडियोज सफिशिएंट हैं। इसमें अब क्या हो रहा है, इसमें हो रहा है कि वो अब जो लिमिटेड क्वेश्चंस थे उनके पास कि चंपारण सत्याग्रह में सिर्फ राजकुमार शुक्ला के बारे में पूछ देगा, तो ऐसा नहीं है। वो प्रताप मैगजीन और पीर मोहम्मद मुनीस को भी पूछ सकता है उसमें, और ये भी पूछ सकता है कि उसमें पैराग्राफ किसने लिखा, प्रताप को फंडिंग किसने की थी, इतना तक भी जा सकता है वो। तो आपको ये जरूरत है कि थोड़ा डीप डाइवर्स करें हम किसमें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को थोड़ा रिसर्च करें, स्टैटिक बुक को थोड़ा सा हम साइड कर दें कुछ देर के लिए, और क्या है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं हमारे उन पर थोड़ा फोकस करें, उनसे रिलेटेड फैक्ट्स को हम निकालें। तो जो मेरा 30-40% वाला एरिया था जिसको टफ बनाने की कोशिश कर रहा है बीपीएससी, वो कैटर किया जा सकता है। अब अगर बात करें पॉलिटी और इकोनॉमी की, तो हमेशा ये लोगों का रहता है कि कैसा क्वेश्चन आएगा। देखो दोस्त, पॉलिटी का क्वेश्चन तो ऐसा आता है कि अगर आप कर सको तो ठीक है, नहीं तो नहीं कर पाओगे। कहने का मतलब कि ऐसा क्वेश्चन आता है कि अगर आपको फैक्चुअल नॉलेज है तो ठीक है, नहीं है तो आप उसको पास ऑन करिए। तो पॉलिटी के क्वेश्चंस जो हैं आजकल थोड़ा ट्रेंड शुरू हुआ है कि थोड़े कंसेप्चुअल की तरफ शिफ्ट हुए हैं, लेकिन इतने भी कंसेप्चुअल की तरफ शिफ्ट नहीं हुए हैं, और आपकी जो नॉलेज है उससे इन क्वेश्चंस को आराम से टैकल किया जा सकता है। इस बार मुझे लगता है इकोनॉमी पे थोड़ा फोकस बढ़ेगा। रीजन ये है कि इंटीग्रेटेड एग्जाम है और थोड़ा इकोनॉमी के जो स्पेशलाइजेशन है उनका भी एग्जाम है, तो इसके लिए थोड़ा क्वेश्चन को इकोनॉमी का उसमें मसाला डालने की कोशिश करेंगे। जैसे आप देखेंगे टीआरई एग्जाम में उन्होंने इन्वायरमेंट का मसाला डाला है। रीजन ये है कि क्लास 4 5 6 का अगर देखेंगे आप सिलेबस, तो उसमें क्या है ना, सोशल साइंस, साइंस सबको एक इन्वायरमेंट एंगल से बताया जाता है, तो उसके लिए उन्होंने ज़्यादा इन्वायरमेंट डालने की कोशिश की। लेकिन मेरे हिसाब से इकोनॉमी पे फोकस ज़्यादा रहेगा इस बार के, कंपेरेटिवली पिछले बार से 2-3 क्वेश्चन ज़्यादा आए, लेकिन इकोनॉमी पे थोड़ा फोकस बढ़ेगा। तो अब आपको करना क्या चाहिए, आपकी अब स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? आपकी स्ट्रैटेजी ये होनी चाहिए कि आपके पास जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, आपने अभी तक जो भी पढ़ा है, चाहे आपने हमारे क्लास के लेक्चर्स को पढ़ा हो, चाहे आप किसी भी स्टैंडर्ड बुक को फॉलो कर रहे हो। Standard book means standard book, जैसे Modern History के लिए स्पेक्ट्रम है, बिपिन चंद्रा है, Ancient History के लिए आर एस शर्मा है। ऐसा नहीं कि आप वन लाइनर उठा के बोल रहे हैं कोई standard book, those are not standard books, those books are shortcuts. Please do not take shortcut in civil services examination, be it UPSC और, और state PCS. This is all about standard books, जो क्वालिटी इनको पढ़ के स्टूडेंट बना पाएंगे एग्जामिनेशन में, वो शायद आप में नहीं आ पाएगी ऑनलाइनर पढ़ के, क्योंकि जो तार्किक क्षमता है वो ज़्यादा डेवलप होती है स्टैंडर्ड बुक पढ़ के। तो खैर अभी तक जो आपने पढ़ा है, I am hoping कि नेक्स्ट टेन डेज में आप इनको अच्छे से पढ़ सकते हैं एक से दो बार। आप इसको एक से दो बार फिनिश करेंगे। अगर आपके पास शॉर्ट नोट्स बने हुए हैं तो वेरी वेल एंड गुड, लेकिन अभी शॉर्ट नोट्स पढ़ने का टाइम नहीं है, अभी फुल बुक से पढ़ने का टाइम है, क्योंकि this is time कि आप अपने दिमाग में पिक्चर, अ, जो मेमोरी है उसको डेवलप करें, क्योंकि आप लास्ट के पंद्रह दिन में आप बुक नहीं पढ़ पाएंगे, इतनी ज़्यादा एंक्शियसनेस हो जाती है। आप क्या करेंगे, फिर शॉर्ट नोट्स पे प्रीफर करेंगे, कोचिंग के नोट्स पे जाना शुरू करेंगे। अभी मैं बोलता हूँ प्लीज़ डोंट do that. अभी आप फुल बुक पढ़ेंगे, जो सोर्स आपने इनिशियल में रेफर किया है उस सोर्स को रेफर करेंगे। और मेरा ये सजेशन है कि अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा है तो एनसीईआरटी खोल के उसके सारे डब्बे को, एक्टिविटीज़ को, जो एक्स्ट्रा चीज़ें दी हुई हैं, जो फोटोज़ दिए हुए हैं, उनको ज़रूर पढ़िए। आप आप उन बुक्स को ज़रूर ख़त्म करिए। अब ज़रूरी नहीं है कि आप एनसीईआरटी ही पढ़े होंगे, आप और भी किताबें पढ़ सकते हैं जो मोटी-मोटी किताबें आती हैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स की। तो वैसी किताबें आप फिनिश करिए जो सब पढ़ते हैं, जो सब पढ़ते हैं, क्योंकि जो तीस परसेंट है और जो तीस परसेंट नेक्स्ट स्लॉट वाला है, इसमें अगर आपको अस्सी से नब्बे प्रतिशत का आपको, आ, मार्जिन लेना है तो ये देखना पड़ेगा कि आपके सिली मिस्टेक्स को जो है आप एकदम मिनिमाइज करें। सिली मिस्टेक्स तभी मिनिमाइज होंगे जब आपके अवेलेबल सोर्सेज, जो आपके अवेलेबल मटेरियल्स हैं, उन पे आपका कमांड हो, क्योंकि अगर आप वो गलत करते हैं तो आप तभी रेस से बाहर हो गए। अगर आप वो सही करते हैं तब वो चालीस परसेंट जो आ रहा है, जो टफ लेवल का क्वेश्चन है, उससे आपका डिसाइड होगा कि आप कट ऑफ पार कर रहे हैं या नहीं पार कर रहे हैं, क्योंकि इस साठ परसेंट वाला एरिया आपको एकदम से कमांड होना चाहिए। तो अभी आप और इसमें क्या कर सकते हैं कि अभी दोस्त जो हमारे Revision series के वीडियोस आ रहे हैं, Revision series के वीडियोस जो आ रहे हैं यूट्यूब पे, that is absolutely free of cost, free of cost. और इसको इसके इस तरह से डिजाइन किया गया है, this covers previous year questions along with NCERTs, और इनको देखते हुए जो मोस्ट प्रोबेबल थिंग हो सकते हैं इस बार के, उसकी चर्चा उसमें ज़्यादा की जाती है, उस पर जोर ज़्यादा दिया जाता है। तो Revision series को ज़रूर देखिए। आप अगर टाइम नहीं है आपके पास, आप ट्रैवल कर रहे हैं कहीं भी, आप उसको वन पॉइंट फाइव से टू पे, अ, स्पीड बढ़ा के आप सुन लीजिए, लेकिन सुनिएगा ज़रूर, दो तीन बार सुनिएगा तो चीज़ें आपके दिमाग में बैठ जाएंगी और आपको फ़ायदा होगा, आप देखिएगा, क्योंकि उसमें वो चीज़ बताया गया है, उतना चीज़ ही बताया गया है जो रिक्वायर्ड है और जिसकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है, उस चीज़ों को वहां पे दर्शाया गया है। क्या होता है ना, आजकल नया कल्चर है, यहां कुछ लिख दिया उसको रंग रहे हैं, बोल रहे हैं, रंग रहे हैं, that is not पढ़ाई। वो पढ़ाई नहीं है। पढ़ाई है कि आपको चीज़ों को बताया जाए, समझाया जाए। ठीक है, खैर I am not going to that.
अब देखिए कि आपको करने क्या नहीं है इतनी अभी एटलीस्ट नेक्स्ट टेन डेज में। आपको नेक्स्ट टेन डेज में वन लाइनर्स पे डिपेंड नहीं होना है। वन लाइनर्स बहुत बड़ा थ्रेट है अभी, वन लाइनर्स पे बिल्कुल डिपेंड नहीं होना है। आपकी जो किताबें हैं एनसीईआरटीज पढ़ी हैं आपने, या चाहे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की जो मोटी मोटी बुक आती है डिफरेंट सब्जेक्ट्स की, आपने उसको लगाई है, दैट इज आल्सो गुड। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप सीधा एक एक लाइन पे आप इन किताबों को पढ़ें और तन्मयता से पढ़ें, ऐसे की चीज़ों को आप एनालाइज करें, ठीक है। तो उस तरह से आप इन सब चीज़ों के रिवाइज करेंगे। आप वन लाइनर्स को बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, आप किसी भी कोचिंग के मटीरियल को नहीं पढ़ेंगे जो वन लाइनर टाइप रहते हैं। आपको लगेगा ना कि टू डेज में सारा क्लियर, ऐसा नहीं होता है दोस्त। टू डेज में कुछ क्लियर नहीं होता है, आपको उसके लिए टाइम देना पड़ता है। आपके दिमाग का जो बिट है ना वो लिमिटेड है, उसको आपको बार बार चीज़ें बतानी पड़ती हैं, आपको डिटेल में बतानी पड़ती हैं, तब जाके उसका पोर्शन ऑफ दैट वो रिटेन कर पाता है। तो क्या है, आपको वन लाइनर फर्स्ट टाइम में मत डालिए, उसको है ना डिटेल्ड बताइए, बाद में वन लाइनर डालिए, तो क्या है ना लास्ट मोमेंट पर रिटेन कर पाएगा। तो आज कुछ और हाय तौबा मचा हुआ है जब अतुल प्रसाद जी ने एक ट्वीट किया। ये ट्वीट क्या किया उन्होंने कि सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी जो आने वाला है अभी, उसमें क्या है, चार ऑप्शंस होंगे और एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग हो जाएगा। तो इससे हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं, इससे हम क्या समझ सकते हैं? लोग ऐसा बोलने लगे कि अब पेपर यूपीएससी जैसा हो जाएगा, कुछ बोलने लगे कि इसमें क्या है कि आ, आपके पास सारा फ्रीडम हो गया, अब तो more than one none of this रहा नहीं। तो दोस्त ये सब जो है ना बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। मैं आपको बता दूं, जब सिक्सटी एट का मेंस हो रहा था उस समय एक नोटिफिकेशन आया था, उस नोटिफिकेशन में ये चीज़ क्लियरली मेंशन्ड था। देखिए, this was clearly mentioned there कि अगर आप चार ऑप्शन को चुनते हैं तो उसमें डी जो होगा वो मोर देन वन होगा, या कुछ क्वेश्चन में नन ऑफ दिस भी हो सकता है, और बाकी सारे ए बी या सी होंगे। कहने का मतलब ऐसा कि क्वेश्चन अभी आपके कैसे रहते हैं, ऐसा रहता है अभी के ट्रेंड में। ये कैसा था, सिक्सटी एट तक था ऐसा, ठीक है। अब का जो ट्रेंड है, इन्होंने क्या बोला है कि हम ये ऑप्शन मेंटेन करेंगे, ये ऑप्शन रिटेन करेंगे, ये ऑप्शन रिटेन करेंगे, हम इसको खत्म कर देंगे, इसको नस्ते नाबूद कर देंगे। मतलब एक जो पांच से हम चार कर दिए, पांच ऑप्शन से हम चार ऑप्शन कर दिए, लेकिन ये जो चौथा ऑप्शन है इसमें हम मोर देन वन भी दे सकते हैं, नन ऑफ दिस भी दे सकते हैं, और ये कहीं नहीं लिखा हुआ है, इन्होंने कहीं एक्सक्लूसिवली मेंशन भी नहीं किया है। क्या पता वो मोर और नन दोनों दे दें, ठीक है, क्या पता ये चार की जगह पे ये चौथा ऑप्शन डाल दें। हाँ, सारी पॉसिबिलिटीज आपको जिंदा रखनी है, क्योंकि लास्ट मिनट शॉक आपको नहीं लेना है, दैट इज वेरी डेंजरस, पूरा एग्जामिनेशन खराब हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको सारी पॉसिबिलिटीज ध्यान में रखनी है कि हाँ मोर देन वन भी हो सकता है, नन ऑफ दिस भी हो सकता है, और जो ऑप्शन वाला चीज है वो भी हो सकता है। अब देखिए बीपीएससी का ऐसा इतिहास रहा है, 68 को छोड़ के बाकी पहले जितने थे बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर उन्होंने गलत दिए थे, तो हमेशा वो सेफ खेलने की कोशिश करता है। तो यहाँ भी कहीं ना कहीं सेफ खेलने की कोशिश कर रहा है वो, और मेरे हिसाब से क्या करेगा वो मोर देन वन देगा। जहां मोर देन वन नहीं दे पाएगा वहां कुछ ऐसा ऑप्शन डालेगा, all of the above type डालेगा या नन ऑफ दिस डालेगा, तो एटलीस्ट वो थोड़ा सेफ खेलने की कोशिश करेगा। चौथा ऑप्शन में स्टैटिक वाला डालने की संभावना मुझे कम लग रही है, लेकिन इसको नकार नहीं किया जा सकता है, यहां चौथा ऑप्शन भी रह सकता है, तो don't take it as granted. तो अब उन्होंने चार ऑप्शन दे के क्या किया, उन्होंने अपनी जो बादशाहत है वो तो कायम रखी कि हम more than one none of this तो अब छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि उन्होंने पहले ही बता दिया था जब मेंस का फॉर्म भरा रहे थे तो मेंस के एस्पिरेंट्स उन्होंने ये सब भरवाया था फॉर्म में कि आप किसको प्रीफर करते हैं। तो ये जब चीज़ें हुई तो अब उनको फायदा क्या मिल गया, अब पहला जो नेगेटिव था वो कितना था, वन बाय फोर नेगेटिव था। इसका मतलब कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक मार्क्स जो है वो डिडक्ट हो जाएगा, वो आपका एक मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा कितने में, जितने आप सही किए हैं। तो आप चार क्वेश्चन गलत करने पे एक मार्क्स डिडक्ट हो रहा था। अब उन्होंने नए पैटर्न में क्या किया है, जो रिवाइज्ड पैटर्न जो आज का है उसमें उन्होंने क्या किया है कि तीन क्वेश्चन में आपके एक मार्क कट हो जाएंगे। आपकी जो अटेम्प्ट की टेंडेंसी है, अटेम्प्ट की टेंडेंसी है उसको उन्होंने कम करने की कोशिश की है। आप जितना खेलते हैं वो वाला चीज जो है ना कि चलो अटेम्प्ट कर देते हैं, चार में एक गलत होगा ना, तो वो चीज कम हो गया है अब, है ना। तो अब क्या है कि आप तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे और तीनों अगर गलत हो गया तो एक मार्क्स आपका कट जाएगा। तो पेनाल्टी लोड जो है उन्होंने बढ़ा दिया। ओवरऑल आप देखेंगे तो पेनाल्टी लोड उन्होंने क्या किया, बढ़ा दिया। कीपिंग इन व्यू कि more than one none of this अभी भी उनके लिए कांस्टेंट है, अभी भी पता नहीं है कि वो चाहे डी ऑप्शन में more than one they, none of this दे या फिर कुछ भी दे। यहां पे तो उन्होंने लिखा है इन रेस्ट, रेस्ट मतलब ए बी और सी में वो बाकी जैसा ही रखेंगे, लेकिन डी में कहीं कहीं मोर देन वन देंगे, कहीं कहीं नन देंगे। तो ये श्योर है कि डी में जो है more than one none of this देंगे, ठीक है। तो हमको इससे क्या फायदा होगा, हमको इससे क्या नुकसान होगा। देखो मैं इसको ऐसे ही समझता हूं कि इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है सीरियस स्टूडेंट्स को, चाहे वो चार ऑप्शन दें, चाहे पांच ऑप्शन दें, और चाहे वो more than one none of these attempt करें, तो आप पे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपको अपनी पढ़ाई वैसे ही चलानी पड़ेगी, कोई स्ट्रैटेजी की चेंज की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई बोल रहा है स्ट्रैटेजी चेंज की जरूरत है तो शायद उसको सही से पता नहीं है कि किया क्या है, या उसने कभी एग्जाम नहीं दिया है। मैं ये जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं चीज कि जिस तरह से वीडियो फ्लोट हो रही है कि स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी, कोई स्ट्रैटेजी चेंज करने की जरूरत नहीं है। BPSC is going to panic only those students who are not taking them seriously and taking them granted. जो चाह रहे हैं कि वन लाइनर पढ़ के जाएं हम पास कर जाएं, उनके लिए पॉसिबल नहीं है। आप जो पढ़ाई कर रहे हैं please maintain that pace, please maintain that pace. अगर कुछ बदला है ना तो सबके लिए बदला है भाई, सिर्फ आपके लिए नहीं बदला है। ये रिलेटिव कंपटीशन है, रिलेटिव कंपटीशन है। और भाई ये यूपीएससी भी नहीं है, यूपीएससी ऐसा क्वेश्चन नहीं देता है। अगर आप कोई बोल रहा है कि यूपीएससी जैसा पैटर्न कर दिया तो बिल्कुल नहीं। अभी क्या करेगा आप समझिए ना, आपको ज्यादा खुश होने की जरूरत है ना ज्यादा डरने की जरूरत है। जैसा आप पढ़ाई कर रहे हैं वैसा ही पढ़ाई करिए। तो इसमें ये क्या कर सकते हैं लोग, ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते हैं कि जो तीन Option देगा, ठीक है, ये स्टेटमेंट बेस्ड खेल सकते हैं। ये क्वेश्चन दे देंगे, ए बी सी डी दे देंगे, इन ए बी सी डी को ये तीन Option में खेल देंगे और मोर देन वन बना देंगे या नन ऑफ दिस बना देंगे, तो ये टफ में आ जाता है। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से 10 से 20% तो 100% होंगे। लास्ट टाइम भी हुआ था, इस बार भी होगा। अब ये किस लेवल तक टफनेस ले जाते हैं, I am not aware of that, लेकिन मेरा अंदेशा यही है कि 10 से 20% क्वेश्चन ऐसा रहेगा जो स्टेटमेंट बेस्ड वाले रहेंगे। हर पीसीएस एग्जाम में पूछे जाते हैं, यूपी में तो खास करके ज्यादा रहता है, इसमें भी रहेगा। तो अब आपको ये करने की जरूरत है, डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, सबके लिए चेंज हुआ है, ये रिलेटिव परफॉर्मेंस है भाई, आपको टॉप नहीं करना है, यहाँ पे प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है। 91 कट ऑफ था तो कट ऑफ कहीं ना कहीं इसी अराउंड में रहेगा। अब ये मत कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आप अभी से कट ऑफ प्रिडिक्ट कर रहे हैं, I am not predicting that, this is the nature of this examinations कि कट ऑफ जो है होवर करता है, सडनली चेंज नहीं होता है, ये कोई सडन चेंज नहीं हो रहा है चीजों में। तो मास जो लेवल की थिंकिंग है सडन चेंज नहीं होती है। तो आपको अभी अपना लिमिट पुश करना है, पुश योर लिमिट्स नाउ। आप कैसे अपने लिमिट्स को पुश करेंगे कि आप जो पढ़ाई कर रहे थे, अगर 6-7 घंटा पढ़ाई कर रहे थे तो उससे नहीं होने वाला है, आप उसको 10 से 12 घंटा कर दीजिए। अगर आप ऑलरेडी 8 से 10 घंटा पढ़ रहे हैं तो आप 12 से 15 घंटा पढ़िए। This is the need of the hour, ये ज़रूरत है अभी की। और जो आप पढ़ेंगे वो प्रोडक्टिव स्टडी करेंगे। वो क्या करेंगे, आप 2 सब्जेक्ट अ डे लेके तो चलेंगे ही चलेंगे, आप currentaffairs को अभी डेली पढ़ेंगे। कोई भी करंट अफेयर बुक पढ़ रहे हैं, आई एम नॉट टेलिंग कि आप प्रबल ही पढ़िए, आप करंट अफेयर बुक कोई भी पढ़ रहे हो और प्रबल के लिए जो बिहार के currentaffairs हैं वो अवेलेबल करा दिए जा रहे हैं। अभी 5 पीडीएफ अपलोड हो गया है, आप उसको जाइए स्कैन करिए, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, प्रिंट करा के पढ़िए या आप ऑनलाइन पढ़ लीजिए। तो जो करंट अफेयर है आप डेली उस पर 30 मिनट्स जरूर दीजिए, चाहे तो 1 घंटा जरूर दीजिए, लेकिन करंट अफेयर डेली पढ़िए। अभी से कंटिन्यूस 30 डेज जो है अगर आप करंट अफेयर पढ़ेंगे तो दैट इज वेरी गुड। ऐसे भी करंट अफेयर जो आएगा आप समझिए कि उसमें से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ही बनने लायक होते हैं, बाकी तीस परसेंट बनने लायक नहीं होते हैं। प्लीज़ माइंडेड, जो क्वेश्चन छूटेगा इसी में वो लोग खेलते हैं, करंट अफेयर में ही खेलने की कोशिश करते हैं, एकदम डीप पूछ देते हैं, तो गलत तो होना ही है। तो आप क्या करेंगे, बारह से पंद्रह घंटा पढ़ेंगे, अगर उससे कम पढ़ पा रहे हैं आप तो दस से बारह घंटा पढ़ेंगे। करंट अफेयर डेली पढ़ेंगे, दो सब्जेक्ट पर डे लेंगे अभी आप। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अभी अपने खान पान पे बहुत ध्यान देंगे आप। फूड जो है न्यूट्रिशियस फूड खाएंगे, बाहर का कुछ भी मत खाइए, अभी से जो है हेल्थ गिरना चालू हो जाता है। डेली वॉक जरूर जाइए आप, सुबह शाम किसी भी आधे घंटे आप जरूर वॉक करिए। वॉक करने से क्या होगा, आपको रिफ्रेशमेंट मिलेगा और आगे की पढ़ाई जो है आप और ज़्यादा एनर्जी के साथ कर पाएंगे। तो ये टाइम है अपने आप को कंसोलिडेट करने का। इतने टाइम तक जो आपने पढ़ाई की, इतने टाइम, टाइम तक जो आपने तन्मयता से सारी चीज़ों को समझा, पढ़ा, ये समय है उसको आउटपुट देने का। तो आउटपुट देने के टाइम पे क्या होता है, अपने आप को शांत रख के चीज़ों को बार-बार याद रखना, याद कराना पड़ता है कि हमने ये चीज़ पढ़ा था, हमने ये भी पढ़ा था, हमने ये भी पढ़ा था, अब क्या ज़रूरत है उसको प्रोड्यूस करने की। तो आप उसको प्रोड्यूस करने के लिए अभी से मन बनाइए और अभी से लग जाइए इस एग्जाम के लिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले स्ट्रैटेजी वीडियो में फिर कुछ नए इसके साथ। आज का जो अपडेट है जो अतुल प्रसाद जी ने ट्वीट किया है उसको बिल्कुल भी फेस वैल्यू पे नहीं लेना है। आपकी जो पढ़ाई है उसी रफ्तार से चलनी चाहिए। हमारा जो भी टेस्ट होगा आगे का, हम न्यू पैटर्न पे टेस्ट लाएंगे और हम, क्योंकि हम इसी चीज़ का वेट कर रहे थे, अगर कुछ ऑफिशियल बताया जाएगा तभी हम कुछ चेंज कर पाएंगे अपने पैटर्न में। तो हमारी जो टेस्ट सीरीज रहेगी अभी फुल लेंथ से स्टार्ट होने वाला है, तो हम उसमें नए पैटर्न को एस्टैब्लिश करेंगे। जो नेगेटिव मार्किंग है वो भी नए पैटर्न पे होगी। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।